मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2026 में लाभ पंचमी कब है? 13 या 14 नवंबर को। जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है और पंचमी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हिंदी कैलेंडर के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को लाभ पंचमी मनाई जाती है। इसे सौभाग्य पंचमी के नाम से भी जाना जाता है। लाभ पंचमी के दिन भगवान शिव का पूजन करने से परिवार में सुख शांति आती है और जीवन के समस्त कष्टों से मुक्ति मिलती है और व्यापार में तरक्की होती है। लाभ पंचमी को तरक्की करने का शुभ दिन माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि लाभ पंचमी के दिन भगवान गणेश का पूजन करने से व्यापार में मनोवांछित लाभ मिलता है और भगवान शिव माता पार्वती का पूजन करने से सौभाग्य की प्राप्ति होती है और जीवन में आ रही सभी बाधाएं दूर होती हैं। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं जो इस प्रकार है। मित्रों, लाभ पंचमी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके भगवान सूर्य देव को जल दें। इसके बाद भगवान गणेश, भगवान शिव और माता पार्वती की प्रतिमाओं के समक्ष बैठकर भगवान गणेश जी को चंदन, सिंदूर, अक्षत, धूप, दीप और दुर्वा आदि अर्पित करें। इसके बाद माता पार्वती और माता लक्ष्मी जी को फल फूल आदि अर्पित करें और माता लक्ष्मी को लाल वस्त्र, इत्र, हल्दी आदि भी अर्पित करें। इसके बाद भगवान गणेश और माता लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करें और साथ ही सफ़ेद रंग की मिठाई का भोग लगाएं। फिर अगले दिन सूर्योदय के बाद व्रत खोलें। फिर अपने सामर्थ्य के अनुसार दान करें। मित्रों, अब लाभ पंचमी पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2026 में लाभ पंचमी 14 नवंबर दिन शनिवार को मनाई जाएगी। लाभ पंचमी पूजा का शुभ मुहूर्त है 14 नवंबर को सुबह छः बजकर पच्चीस मिनट से लेकर दस बजकर दो मिनट तक रहेगा। पूजा की कुल अवधि है तीन घंटे सैंतीस मिनट। पंचमी तिथि प्रारंभ होगी तेरह नवंबर 2026 को रात आठ बजकर बयालीस मिनट पर। पंचमी तिथि समाप्त होगी चौदह नवंबर 2026 को रात ग्यारह बजकर तेईस मिनट पर।